माननीय श्री समीर उरांव जी।
बहुत बहुत धन्यवाद उपसभापति महोदया, आपने आज के भारतीय अर्थव्यवस्था संबंधित विषय पर सदन में चर्चा करने के लिए भाग लेने का अवसर आपने दिया है। उपसभापति महोदया, पिछले नौ वर्षों में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हमारी सरकार ने विभिन्न निर्णय के कारण आज भारत की अर्थव्यवस्था को विश्व में सबसे आगे बढ़ाया है और बहुत तेजी से उभरती अर्थव्यवस्था में से एक है। उपसभापति महोदया, आज विश्व में भारतीय अर्थव्यवस्था पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। समूचे विश्व में पिछले कुछ वर्षों में रूस यूक्रेन युद्ध, इजराइल हमास युद्ध, कोरोना महामारी जैसे अनेकों संकट का सामना करना पड़ा है। इसके बावजूद इन सारे समस्याओं के कारण विश्व के लगभग सभी देशों की अर्थव्यवस्थाओं पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। परंतु माननीय प्रधानमंत्री जी के सोच एवं आर्थिक अनुशासन के कारण इन अनेकों संकटों का सामना करने के पश्चात भी भारत की अर्थव्यवस्थाएँ स्थिरता के साथ समूचे विश्व का मार्गदर्शन कर रही है। उपसभापति महोदया, आज सरकार की मजबूत आयात निर्यात नीतियों के कारण देश में विदेशी मुद्रा का भंडार अपने देश के अंदर उच्च स्तर पर हो रहा है। सरकार द्वारा अनेक जन कल्याणकारी योजनाओं का संचालन इस देश के अंदर अपने यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में हो रहा है। सरकार द्वारा ऐसे देश के अंदर जो जरूरतमंद लोगों को मुफ्त में अनाज वितरण करके असहाय लोगों को, विकलांग लोगों को और वृद्ध लोगों को पेंशन योजनाओं के माध्यम से ये लाभ प्रदान करने का भी काम हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हो रहा है। इतने बड़े स्तर पर इन सामाजिक योजनाओं पर खर्च के बाद भी देश की अर्थव्यवस्था लगभग सकारात्मक रूप से आगे बढ़ रहा है। उपसभापति महोदया, सरकार द्वारा एक देश एक टैक्स के रूप में जीएसटी को लागू किया गया। जीएसटी को लागू करने के पश्चात व्यापारियों को टैक्स के नियमों में से सरलता मिली है। इसके परिणाम स्वरूप इस वित्तीय वर्ष में सरकार को ऐतिहासिक रूप से अब तक के सबसे बड़े जीएसटी संग्रह प्राप्त हुआ है। वर्ल्ड बैंक तथा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जैसे संस्थाओं द्वारा आगे के वर्षों में भी भारतीय अर्थव्यवस्था को विश्व में सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक देखा जा रहा है। उपसभापति महोदया, इसी के कारण आज देश के प्रत्येक क्षेत्र में विदेशी निवेश में वृद्धि हुई है। विश्व के अनेक देशों की तुलना में पिछले कुछ वर्षों में सर्वाधिक विदेशी निवेश की यदि किसी देश को प्राप्त हुआ है तो वह भारत है। उपसभापति महोदया, पेंडेमिक आवर में जिस प्रकार से हमारे प्रधानमंत्री जी ने वोकल फॉर लोकल के सूत्रों के आधार पर हमारे स्थानीय उत्पादकता को किस प्रकार से यहाँ के युवाओं को माध्यम से, युवकों के माध्यम से जो आगे बढ़ाया है, जैसे जो है हम जनजाति क्षेत्र से आते हैं, झारखंड से आते हैं, झारखंड में वन क्षेत्र है, वहाँ जो है वनोत्पाद है, नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, वहाँ किस तरह प्रकार से हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जनजाति कार्य मंत्रालय में जो है ट्राइफेड का वनधन विकास केंद्र के माध्यम से वहाँ के जनजाति क्षेत्रों में हमारे माताएं युवकों ने जिस प्रकार से ऐसे वन उपज को कलेक्शन करके उसको प्रोसेसिंग करके उसको विपणन के क्षेत्र में आगे बढ़ाया। प्रधानमंत्री जी ने पेंडेमिक आवर में जिस प्रकार से यहाँ की उत्पादकता, जो पौष्टिकता और यहाँ के जो खाद्यान्न पदार्थों में जो इम्यूनिटी पावर था उसको दुनिया के देशों में वो मेडिकल इक्विपमेंट के साथ में पहुंचाने का काम किया और वहाँ उनकी उत्पादकता बढ़ते के साथ आमदनी बढ़ रहा है। आज हम गांव में 10 साल पहले जाता थे तो हम पूछ उस समय कुछ नहीं देखते थे। आज जब 10 साल के बाद मैं जाता हूँ इन 9 वर्षों के अंदर में, तो मैं पूछता हूँ कि भाई ये क्या है, तो नहीं, हम लोग एक मिनी राइस मिल बैठा है यहाँ पे, सारे लोग हम लोग मिल करके आसपास के जो भी धान का उपज होता है उसको हम यहाँ चावल बनाते हैं, इससे हमारी आमदनी बढ़ रही है। तो ऐसे अर्थव्यवस्था में एक गांव भी सहभागिता होकर के ये भारत की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में सहभागी हो रहे हैं। इसलिए उपसभापति महोदया, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस प्रकार से 2014 में से में जब भारतीय हमारे माननीय मोदी जी ने प्रधानमंत्री बने थे, तब भारत की जीडीपी 112 लाख करोड़ के आसपास थी। आज भारत की जीडीपी 300 लाख करोड़ के आसपास हो गया है।
2025 तक सरकार ने भारत को पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य रखा है। सरकार की आर्थिक उपलब्धियां का लाभ देश की आम जनता को भी हुआ है। 2014 में देश में प्रति व्यक्ति आय लगभग सत्रह हजार रुपये थी। पिछले नौ वर्षों में सरकार की नीतियों के कारण, प्रधानमंत्री जी की दृढ़ इच्छा शक्ति के कारण, उनके मेहनत के कारण आज प्रति व्यक्ति आय लगभग एक लाख पचहत्तर हजार हो गई है। उपसभापति महोदया, पिछले नौ वर्षों में देश के एक्सपोर्ट लगभग दुगुना हो गया है। सरकार निरंतर देश की आर्थिक उन्नति के लिए हर मोर्चे पर कार्य कर रही है। अतः मुझे विश्वास है कि सरकार की आर्थिक नियत व नीति के कारण जल्द ही भारत विश्व की सर्वोच्च अर्थव्यवस्था में पहुंचेगा और निश्चित रूप से आज देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी इन दिशाओं पर एक भारत श्रेष्ठ भारत और आत्मनिर्भर भारत, स्वावलंबी भारत की यात्रा कर रहे हैं। उसमें पूरे देश भर के लोग उनके यात्रा में सहभागी होकर के आगे बढ़ रहे हैं। निश्चित रूप से विश्वास है कि हम ये आने वाले दिनों में, ये 2024 में हम निश्चित रूप से अर्थव्यवस्था की दृष्टि से हम तीसरे स्थान पर पहुंचेंगे और उसके और आगे जाने पर प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम जो है पहले स्थान तक भी पहुंच सकते हैं, ऐसा विश्वास है। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।